ये मटन के चपली कबाब जितने टेस्टी है उतना ही इजी एंड क्विकली है इसे बनाना। आज आपके साथ इसकी सिंपल सी रेसिपी शेयर करने वाले हैं, तो चलिए शुरू करते हैं। अभी हमारे पास मौजूद है हाफ के जी लैम्ब कीमा और आप देख सकते हैं इसके अंदर थोड़ी थोड़ी चर्बी भी शामिल है, तो चर्बी का थोड़ा इस्तेमाल कीजिएगा, उससे फ्लेवर बहुत ही ज़बरदस्त आता है। चलते हैं इसकी मैरिनेशन की तरफ। मैरिनेशन बहुत ही सिंपल है। सबसे पहले इसमें एक मीडियम कटा हुआ छोटा छोटा प्याज हम ऐड कर देंगे और इसी के साथ एक टमाटर, ये भी आप देख सकते हैं छोटे छोटे चॉप करके ऐड करने। चार से पाँच हरी मिर्चें, ये भी इसी तरह छोटी कटी हुई। दो टेबलस्पून कसूरी मेथी के, इससे फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। और एक भरा चम्मच अनारदाने का ऐड करेंगे। वैसे तो इसमें कूटा हुआ भी डले अच्छा लगता है, लेकिन ये मोटा मोटा भाई खाने में बहुत ही स्वाद देता है। और ये रहा मेरा फेवरेट हरी धनिया। और थोड़ी सी ठंडक देने के लिए इसमें मिंट का भी इस्तेमाल होगा। ये तकरीबन तीन चम्मच बेसन के हैं। दो टीस्पून इसमें अदरक लहसुन पेस्ट भी शामिल करेंगे। मोटी चीज़ें सब डल चुकी हैं। अब आएंगे मसाले। हाफ टी स्पून अजवाइन, एक टीस्पून क्रश चिलीज, एक टीस्पून ज़ीरा पाउडर, एक भरा टीस्पून सूखे धनिया पाउडर का। और ये फाइनल में हम ऐड करेंगे जी गरम मसाला और एक टीस्पून ये मोटा धनिया, इसे हम हाथों से इस तरह क्रश करके इस तरह शामिल कर देंगे। ये देखिए जी खूबसूरत सा पहाड़ बन चुका है। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और आप लोग ये वीडियो किस सिटी से देख रहे हैं कमेंट्स में लाजमी बताइएगा ताकि आपका थैंक्स कर सके। आज का स्पेशल थैंक्स जाता है आयशा अरसलान कराची से, अरीबा नईम शाहदरा लाहौर से, रोबीना बहरीन से। आज सारी कुड़ियां ही जीत गई ने। एक बार अच्छे से हमने मिक्स कर दिया। अब हम इसमें एक टीस्पून नमक ऐड करेंगे। आप अपने टेस्ट के मुताबिक जितना डालना है डाल सकते हैं, जितना ब्लड प्रेशर चढ़ाना चढ़ा लो। बटर पेपर ना हो तो इसी तरह ट्रे के ऊपर हम पहले थोड़ी सी ऑयलिंग कर लेंगे और बिल्कुल थोड़ी सी हाथों पे भी ऑयलिंग कर लेंगे। और ये अब कबाबों का हम करेंगे मसाज। कबाब हम रखेंगे भाई थोड़े बड़े बड़े साइज़ के, क्योंकि चपली कबाब जो है ना वो बड़े साइज़ का ज़्यादा मज़ा करवाता है। थे वो ले जी ऑयल अपना अच्छे से गर्म हो चुका है माशाअल्लाह। और ये देखें जी खूबसूरत किस्म के चपली कबाब, साथ में कुछ हरी मिर्च को भी हम फ्राई करेंगे। और ये फुल पठानी स्टाइल में हम पहले इसके ऊपर इस तरह सुराख करेंगे और ऐसे इसके अंदर टमाटर रख देंगे। वैसे तो बाज़ारों में डीप फ्राई किया जाता है, लेकिन अभी हम साथ साथ इसके ऊपर इस तरह ऑयल भी फेंकते रहेंगे। और जैसा कि आपको पता है टाइम हुआ चाहता है प्लेटें ले आओ और ज़बरदस्त किस्म के ये चपली कबाब ले जाओ माशाल्लाह। और एंडिंग होगी ऊपर ऐसे ये फ्राइड हरी मिर्ची की, जो कि बहुत ही कमाल लगती है। एक ही आ गया पर ले जी इसकी अनबॉक्सिंग भी करते हैं। खूबसूरत किस्म का ये आ हा हा कबाब, ऊपर आएगी जी इसके ऊपर लीमू की बारिश और फाइनल में ये चटनी। ट्राई करते हैं जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम्म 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 हम्म। भाई बहुत ही सिंपल और इजी है बनाना, स्पाइसेस टू दी पॉइंट। और ये लाजमी ट्राई करो और ये खाने के बाद आप सब कहोगे स्वाद आ गया बादशाह।